हेलो एवरीवन, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं accounts का जो हम लोग कोर्स है इसके साथ साथ मैं आपको एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, हमने accounts के साथ जो जो लोगों को नहीं पता है हमने और भी सब्जेक्ट के वीडियोस अपलोड किए हैं, जैसे कि Maths, एसपी और अपना इकोनॉमिक्स, ठीक है। तो बहुत जल्द उसी के लेक्चर्स भी अपलोड हो जाएंगे, ठीक है। धीरे धीरे हम इंग्लिश भी स्टार्ट करेंगे, ठीक है कि नहीं है। तो पहले अभी मेन जो सब्जेक्ट्स है जिसको accounts तो सबको है, ठीक है, Maths और ऑप्शनल एसपी दो सब्जेक्ट होते हैं, तो Maths 1 स्टार्ट हो चुका है, एसपी भी स्टार्ट हो चुका है, ठीक है कि नहीं है। और इकोनॉमिक्स कंपलसरी सबको है तो वो भी स्टार्ट हो चुका है, उसी का लेक्चर भी बहुत जल्दी अपलोड होना शुरू हो जाएगा। तो आपकी पढ़ाई रुकनी नहीं चाहिए, तो आप ये पहले जितना हुआ है वो आप कंप्लीट करो। बहुत जल्द हम लोग ये आप ये जो कोर्स है ऑनलाइन पूरा लॉन्च कर देंगे। कैसे आप तक ये वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगे, क्या उसका फॉर्मेट रहेगा, कैसे कब तक आपको देखने को मिलेगा, क्या उसकी वैलिडिटी होगी, ठीक है, क्या कॉस्ट होगा, क्या फीस होगा, सब कुछ आपको इन्फॉर्मेशन बहुत जल्दी आपको हम अवेलेबल करवा देंगे, ठीक है। तो आपको एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ मैं, आप प्लीज़ हमें Instagram पे फॉलो कीजिए, वहाँ पे हमारी जो भी नई वीडियोस आती है उसकी अपडेट्स वहाँ पे स्टोरी के रूप में अवेलेबल हो जाती है। और इस चैनल पे हम वीडियो अपलोड कर रहे हैं दैट इज स्टैंडर्ड 8 से लेके 10 स्टैंडर्ड तक, maharashtraboard as well as CBSE board, ठीक है कि नहीं है। और मेन अभी हमारा फोकस फिलहाल इनिशियली है स्टार्टिंग में दैट इज Board exam जिसके होने वाले 10th स्टैंडर्ड, ठीक है, और 12th स्टैंडर्ड। तो हम वो दोनों बोर्ड्स के लिए हम पहले हम ज़्यादा वीडियोज़ वहाँ पर हम प्रिपेयर कर रहे हैं और वो हम धीरे धीरे फटाफट हम अपलोड करने की कोशिश कर रहे हैं। और जो school सेक्शन है, ठीक है, उसके लिए भी वीडियोस आ रही है, कंटिन्यूसली आ रही है, तो प्लीज़ आप प्ले लिस्ट जो सेक्शन होता है चैनल पे, वहाँ पे आप फिलहाल आप स्टैंडर्ड देखोगे, वहाँ पे उस तरीके से मेंटेन किया गया है। अब वहाँ पे जाके उसकी पढ़ाई अपनी शुरू कर दो और नोट्स बनाना शुरू कर दो। और सबसे Important अपना अपने फ्रेंड्स के साथ प्लीज़ शेयर करो, ठीक है। और जो भी आपके कमेंट्स है प्लीज़ लिखो, हम ट्राई करते हैं हर एक को रिप्लाई करने के लिए। कुछ भी डाउट हो accounts के अंदर, Maths के अंदर, आप हमें Instagram पे वहाँ पे भेज दो, ठीक है कि नहीं, मैसेंजर पे, तो हम वहाँ पे आपका जो भी डाउट्स होंगे हम सॉल्व कर देंगे। चलो स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिकल problem नंबर 5, ठीक है। चलो सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे जो हम लोग करते आ रहे हैं, क्या करना है कैसे करना है जरा देखते हैं। Suchitra and Gayatri are partner sharing profit and are sharing profit and loss in the ratio three is to two. तो रेशियो कितना है, थ्री इज टू टू, ठीक है। तो रेशियो क्या दिया हुआ है यहाँ पे, थ्री इज टू टू ऑलरेडी दे दिया गया, ठीक है। अब हमको कोई दिक्कत ही नहीं है, कुछ नहीं बोला होता तो हम 50-50 करते हैं, अगर बोला होता बाय कैपिटल रेशियो करना है तो हम कैपिटल के हिसाब से हम उसको क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है आगे, from the following trial balance and additional information you are required to prepare Trading and profit and loss account for the year ended thirty first March 2019। और क्या दिया हुआ है हमको, बैलेंस शीट दिया हुआ है as an, as on that date, ठीक है। तो अब ये यहाँ पे इंफॉर्मेशन थोड़ा अलग तरीके से दिया हुआ है, ट्रायल बैलेंस का सिर्फ, अ, फॉर्मेट अलग है, नॉर्मलिटी इस तरीके से अलग अलग होता है, डेबिट अलग क्रेडिट अलग। यहाँ पे पर्टिकुलर्स पूरा एक साथ है, डेबिट और क्रेडिट पूरे कॉलम जो जर्नल का रूलिंग होता है ना उस तरीके से है, तो कोई दिक्कत वाली बात तो है नहीं। चलो अब यहाँ पे क्या क्या हमारे पास है पढ़ते हैं जरा। सबसे पहले क्या है, परचेज एंड सेल्स। तो परचेज का डेबिट होता है, क्रेडिट का क्रेडिट होता है, ठीक है, ये सबको पता है। अब वर्कमैन वर्क्स मैनेजर सैलरी क्या है, वर्क्स मैनेजर सैलरी। तो ये जो सैलरी है, ठीक है, ये मैनेजर को दी जा रही है, लेकिन कहाँ पे, फैक्ट्री पे दी जा रही है काम करने के, इसके लिए वर्क्स मैनेजर सैलरी लिखा गया है। तो ये कहाँ पे जाने वाला है, हमारा ट्रेडिंग में जाने वाला है। सिर्फ मैनेजर बोला होता तो हम क्या इंटरप्रिटेशन करते थे, ये वाला क्या है, हमारा नॉर्मल मैनेजर को सैलरी दी गई है, तो ऑफिस के अंदर होगा मैनेजर, तो उसको कहाँ पे दिया जा रहा है, पीएनएल में चला जाए, क्योंकि वो उसको आप ऑफिस की तरह ट्रीटमेंट देते हैं, ठीक है। फिर कैपिटल आपको पता है, ओपनिंग स्टॉक है, डेटर्स क्रेडिटर, वेजेस एंड सैलरीज। ऐसा नहीं है भाई वेजेस अलग सैलरी अलग नहीं, वेजेस एंड सैलरी साथ में कंपोनेंट है। ये मैंने इंट्रोडक्शन लेक्चर में भी आपको एक्सप्लेन कर दिया था, वापस जब पोस्ट करेंगे तभी भी मैं बता दूंगा। Bill receivable, bill payable, discount, motive power. Motive power भी एक्सप्लेन किया हुआ है आपको। मोटिव पावर बोलेंगे तो क्या होता है, मोटिव पावर वो चीज़ है जो पावर हाई वोल्टेज वाला पावर लगता है, इसके अंदर कुछ भी हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी हाई वोल्टेज की हो सकती है, कोल हो सकता है, फ्यूल हो सकता है, जो भी लगे पावर, तो उसका जो खर्चा है उसके बारे में यहाँ पे बात की गई है। फिर है आपका custom duty, interest, unproductive wages, audit, audit fees, rent, conveyance, फिर क्या है गुडविल, कॉपीराइट, फिर आपके पास बिल्डिंग, पार्टनर, सुचित्रा's लोन, इन्वेस्टमेंट, और क्या है आपके पास कैश एट बैंक। तो इस तरीके से आपके पास पूरा का पूरा ट्रायल बैलेंस क्या है अवेलेबल है आपके पास, ठीक है कि नहीं है। और हम पढ़ते हैं हम एडजस्टमेंट की तरफ, तो एडजस्टमेंट की तरफ ये रहा। तो आप समझ रहे हो आपका एग्जाम में भी आपको इसी फॉर्मेट के जैसे जाना है, क्वेश्चन पढ़ना है, बराबर है, मतलब रीड करना है और आगे बढ़ना है। वहां पे ही सोचने भी मत बैठो कौन सा आइटम कहाँ पे जाता है, ठीक है कि नहीं है। पूरा साल भर पढ़ा है सोचने के लिए, कैसे करने के लिए। अब एडजस्टमेंट पढ़ते हैं। Stock on thirty first March 2019 was valued at 19,700, ठीक है कि नहीं है। Goods costing 3,000 distributed as free sample, ये भी हमने कवर किया हुआ है। फिर motive power includes 5,000 paid at deposit for power meter. तो ये जो आपके पास एक जो खर्चा था, कौन सा वाला है, किधर गया, मोटिव पावर, मोटिव पावर ये रहा। तो ये जो खर्चा है यहाँ पे हम क्या करेंगे, छोटा सा पहले एक डॉट करेंगे। क्या इसका रीजन होगा बताओ मेरे को जरा, क्यों ये करना पड़ेगा? क्योंकि क्या बोला, ये जो मोटिव पावर जो खर्चा है, इस खर्चे में कुछ इंक्लूड हो गया गलती से। क्या हो चुका है यहाँ पे, गलती से एक इंट-, क्या हो गया है, जो आप डिपॉजिट देते हो कौन सा मीटर का। अब समझो घर पे आपकी इलेक्ट्रिसिटी लगी हुई है, बराबर है कि नहीं, आपके पास क्या इलेक्ट्रिसिटी घर पे आती है, आप मोबाइल चार्ज करते हो, टीवी देखते हो, क्लियर है कि नहीं है। फिर आपका क्या करते हो, मोबाइल चार्ज करके क्या करते हो, पबजी खेलते हो। जो पबजी खेलते हो प्लीज़ मत खेला करो, पढ़ाई पे ध्यान दो, क्लियर है कि नहीं है। मुझे तो पता भी नहीं पबजी कैसा ऐप हो, ऐप है, क्या अंदर होता है, कैसे गेम ऐप है वो तो पता है भाई, लेकिन कैसे खेलते हैं वो भी नहीं पता है। तो प्लीज़ उस सब चीज़ में टाइम वेस्ट मत किया करो। तो ये सब बोलते हैं ना, बीच में थोड़ा बहुत ज्ञान देना बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्लियर है। चलो अब इसके अंदर मोटिव पावर बोलने का मतलब क्या, डिपॉजिट का ये क्या सिस्टम होता है, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। आप जब भी कभी भी घर खरीदते हो, ठीक है कि नहीं है, तो अगर वो रीसेल वाला है तो सबसे पहले आप, आप, क्या बोलते हैं, बिल्डर को पूछोगे क्या हमको मीटर लगा के मिलेगा क्या पावर का, सीधी सी बात है वो मिलेगा। तो उसके लिए आपको कोई डिपॉजिट पे करना पड़ता है। क्या पे करना पड़ता है? डिपॉजिट पे करना है, ताकि उस मीटर को, मीटर का जो ओनरशिप होता है वो किसके पास होता है, अपना जो, जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है उसके पास ही होता है। आप उसको यूज कर रहे हो तो उसके लिए आप क्या करते हो, चार्जेस पे करते हो एज ए डिपॉजिट। वो जब आप अपना फ्लैट छोड़ोगे या किसी को बेच दोगे तो आप डिपॉजिट चार्जेस रिकवर कर लोगे। किससे रिकवर करोगे? डिपार्टमेंट जो अपना बोर्ड है, कौन सा वाला इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट है, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड बोलो, उनसे आप रिकवर कर लोगे। आप मीटर बोलोगे भाई ले लो तुम्हारी प्रॉपर्टी तुम्हारे पास रखो। या तो आप किसी को बेच के जा रहे हो, आप उस बंदे से पैसा ले लोगे डिपॉजिट का, बोलोगे भाई तुम जब छोड़ के जाओगे तो या तो बोर्ड से ले लेना या तुम किसी को फ्लैट बेचोगे उनसे ले लेना। और एक क्लासिक एग्जाम्पल तो पता है, आपके घर पे पहले एमटीएनएल का लैंडलाइन हुआ करता था, बराबर। अब मैंने ऐसा बोला आपके घर पे हुआ करता था, बहुत सारे घर से वो गायब हो चुका है, तो वो आजकल लैंडलाइंस दिखते नहीं है मोस्टली, और कुछ लोगों के घर पे होंगे, ऐसी बात नहीं है, दोनों तरीके से बात करता हूँ मैं। तो वो जो आप कभी अगर आपका बिल आता होगा ना एमटीएनएल का या बीएसएनएल का घर पे, तो प्लीज आप उसके अंदर देखना कि देखो डिपॉजिट चार्जेस करके आपसे रिकवर किया जाएगा उस टेलीफोन का, क्योंकि आपको जो टेलीफोन दिया जाता था वो या आपके पास होगा जो एमटीएनएल डिपार्टमेंट से दिया गया है वो उनकी प्रॉपर्टी होती है, आप वो यूज कर रहे हो। अभी आप उसको निकाल के साइड में रख दो, आप डिजाइन वाला कुछ अलग से लेके आ जाते हो, बराबर है नहीं कि अपने हिसाब से बाहर से दूसरी प्राइवेट कंपनी का खरीदते हो, वो आपका है, लेकिन आपको कनेक्शन के साथ एक वो खरीदना पड़ता था, तो आप उसका क्या पे करते थे, डिपॉजिट पे करते थे। तो ये जो डिपॉजिट है ना, ये आपका खर्चा नहीं है, आपको मिलने वाला है। तो आप इसको क्या करते हो, एसेट साइड में रखते हो। क्या करते हो इसको आप एसेट साइड में रखते हो। क्लियर है, समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? इसलिए आपका एक गलती से पेमेंट हो चुका है जिसको आपने खर्चा मान लिया था, तो खर्चा नहीं है, वहां से उसको निकालो और कहां पे रखो, एसेट में रखो, क्योंकि आप क्या करने वाले हो, डिपॉजिट का पैसा वसूल करने वाले हो। क्लियर है कि नहीं है? उसके बाद क्या है, डेप्रिशिएट बिल्डिंग है, तो आपका फेवरेट एडजस्टमेंट है। तो बिल्डिंग पे हम जाके क्या करेंगे, एक छोटा सा डॉट करेंगे। बिल्डिंग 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 कहाँ पे है, ये रहा। तो यहाँ पे एक छोटा सा क्या कर देंगे हम, डॉट कर देंगे। फिर आगे बढ़ते हैं। फिर write off 2000 is bad debt and maintain RDD at 3% on debtors. तो डेटर्स कहाँ पे है, सन्ड्री डेटर्स ये रहा। तो यहाँ पे जो डेबिट बैलेंस है वो डेटर्स का है, यहाँ पे हमने क्या कर दिया, एक डॉट कर दिया, ठीक है कि नहीं है। उसके बाद bill receivable include dishonour of a bill of rupees 4000। तो बिल रिसीवेबल है, वहां पे एक डॉट करेंगे। एक और चीज आप समझो, बिल रिसीवेबल के साथ साथ डेटर्स में भी एडजस्टमेंट है, तो पहले बिल रिसीवेबल वाला एडजस्टमेंट होगा, फिर आप जो आरडीडी वाला जो एडजस्टमेंट है वो बाद में होगा। तो पहले आप ये सिक्स्थ वाला करोगे, फिर ये सेकंड करोगे। ये मैं हायरार्की कहाँ दे रहा हूँ, सिर्फ इन दोनों के लिए दे रहा हूँ। इन दोनों में से पहला कौन सा करोगे, सिक्स्थ वाला, फिर आप करोगे सेकंड वाला। इसके लिए बाद में बोलना नहीं सर आपने तो पहला ये लिखा था, कर तो आपने दूसरा रहे हो, तो वो वाली बात नहीं है।
ठीक है, ये फर्स्ट होगा, ये क्या होगा, सेकंड होगा इन दोनों में। क्यों होगा? क्योंकि बैड डेट और आरडीडी वाला एडजस्टमेंट, अगर कोई एडजस्टमेंट पहले होते हैं कौन से सन्ड्री डेटर्स के, वो आप पहले कंप्लीट करोगे, फिर ये लास्ट में कंप्लीट करोगे। ये चीज़ मैंने आपको पहले भी बताई गई थी। क्लियर है कि नहीं है? तो चलो स्टार्ट करते हैं। आपको रूलिंग रेडी रखना है अपना, रूलिंग रेडी नहीं है तो प्लीज़ रेडी कर लो, फिर हम sums का सम सॉल्व करने का प्रस्थान करते हैं हम। ठीक है, चलो इस तरीके से आपकी रूलिंग होगी। Trading account for the year ended, मैं ईयर वगैरह लिख लेता हूँ। ईयर एंडेड 31 मार्च 2019 ही है, मार्च 19, बैलेंस शीट थाउजेंड है 31 मार्च 19। ठीक है, चलो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 5। ठीक है, चलो सबसे पहले ले लेते हैं हम एडजस्टमेंट। अभी एडजस्टमेंट हम पहले क्यों सॉल्व करते हैं, आप समझो यहाँ पे कुछ कुछ लोगों को ये भी दिक्कत हो रही है कि भाई सर आप ऐसे बीच में लिखते हो, कंफ्यूजन हो रहा है। अरे भाई आप पहले वीडियो से आप शुरुआत करो, आपका ये वाला जो काम है ना इस तरीके से खत्म हो जाएगा, आप बिल्कुल भी चिंता मत करो, आप सोचने पे बिल्कुल भी ध्यान मत दो सर ये ऐसे क्यों हो रहा है वैसे क्यों, पर आप डाउट पूछो मैं आपको रीजंस दूंगा, उसके बाद ही आपको काम करना है। ऐसे आग बंद करके कुछ भी विश्वास करना नहीं है, जो भी डाउट्स है प्लीज़ पूछा करो। चलो अब सबसे पहले क्या है हमारे पास, सबसे पहला stock on 31 March 2019 was valued at 19,700। तो आप क्या करोगे, आप लोगे पहुंचोगे सबसे पहले ट्रेडिंग अकाउंट में, वहां पे पहुंच के चार पांच लाइन छोड़ दोगे, फिर आप नीचे लिखोगे बाय क्लोजिंग स्टॉक। ठीक है, कितना वैल्यू है क्लोजिंग स्टॉक का, 19,700। तो यहाँ पे लिख दोगे 19,700। फिर आप कहाँ पे आओगे, सेकंड इफेक्ट दोगे बैलेंस शीट में, क्योंकि आपका क्लोजिंग स्टॉक बचा है, ठीक है कि नहीं है। तो आप यहाँ पे पहुंचते हो और क्या लिखोगे अभी यहाँ पे, यहाँ पे पहुंच के आप 10 लाइन छोड़ के लिखोगे क्लोजिंग स्टॉक, कितना लिखोगे 19,700 आउटर कॉलम में। ये आप सबसे पहले काम कर दोगे। अब मैं क्या करता हूँ, चाहिए तो ठीक है, चलो यार देखेंगे जगह का कुछ होगा तो। अब पहला एडजस्टमेंट कंप्लीट हो चुका है। Second, goods costing 3000 distributed as free sample. अगर इसका आपको एग्जांपल चाहिए, अगर आप न्यूज़पेपर रीड करते रहोगे तो कभी-कभी कॉफ़ी, इनो वगैरह, न्यूज़ शैम्पू न्यूज़पेपर में चिपका हुआ आता है, आप उसको यूज़ कर सकते हो। या कभी-कभी आपने देखा होगा, अगर बेस्ट एग्जाम्पल आपको दूँ, न्यूज़पेपर भी नहीं पढ़ते होंगे तो फिर अपना क्या बोलते हैं, आप कभी किराने की दुकान, जो राशन की दुकान होती है, उसके बाद कभी-कभी कुछ लोग खड़े होते हैं, आपको पॉपकॉर्न पे पॉपकॉर्न खिलाते हैं वहाँ पे बना के, या कभी सूप बनाया हुआ होता है कि टेस्ट कर लो, या कभी चाय पत्ती कोई नई लॉन्च होती है या पुरानी जो भी कंपनी है तो प्रमोशन करना है तो गुड डिस्ट्रीब्यूट, मतलब फ्री में उन लोग क्या करते हैं, आपको टेस्टिंग करवाते हैं। या तो बेस्ट उससे भी अच्छा एग्जाम्पल तो मिठाई की दुकान में आप जाते हो, मिठाई खरीदते हो, 1 किलो खरीदने से आप बोलते हो भैया ये टेस्ट कराना, भैया ये टेस्ट कराना, तो 2-3 मिठाइयाँ टेस्ट करते हो ना कि नहीं करते हो थोड़ा सा, तो उस हिसाब से ये क्या बन जाता है, कुछ ना कुछ चीज़ें फ्रीली आपको दी जाती है। तो ये गुड डिस्ट्रीब्यूटेड, तो ये ट्रेडिंग अकाउंट में पहले आप निकलेगा, क्योंकि गुड्स के बारे में जो भी चीज़ें बात की गई थी मैंने आपको बताया था पहले ट्रेडिंग अकाउंट में गुड्स आप निकाल रहे हो, कैसे निकाल रहे हो, बाय सेल्स निकालोगे तो बाय सेल्स लिख दोगे, को कोई पार्टनर लेके जाएगा तो बाय गुड्स टेकन बाय पार्टनर लिख सकते हो, जो भी उस तरीके से आप लिखो वहाँ पे, तो उस तरीके से आपको करना है। तो यहाँ पे गुड्स निकला है, कैसे निकला है, by goods distributed as free sample. तो अब यहाँ पे पहुँच के क्या लिखोगे, अब यहाँ पे जब आप फर्स्ट टाइम लिखते हो ना, आपको पता है सबसे पहला आइटम कौन सा होने वाला है, यहाँ पे होने वाला है बाय सेल्स होने वाला है, तो पहली लाइन तो उसके लिए जानी है, लेस रिटर्न या जो भी यहाँ पे होगा उसके लिए हम छोड़ देते हैं। उसके बाद आप नीचे लिख सकते हो by goods distributed as free sample, मतलब भाई गुड्स को निकाला गया है, क्यों निकाला गया है, सेल्स के रूप में तो निकला नहीं है, क्यों निकला है, फॉर एडवर्टीजमेंट पर्पस। लेकिन पहले तो गुड्स निकला है तो हम पहले गुड्स का एंट्री करते हैं, कितना, तीन हजार रुपया। तो तीन हजार रुपये के गुड्स तो बाहर निकल चुके हैं, ठीक है। अब बताओ ये जो खर्चा हुआ है, गुड्स निकले हैं, आपको कुछ मिला है क्या, नहीं मिला है। अगर मिलता तो इनकम होती, इनकम तो हो नहीं रही है, क्या हो रहा है उल्टा एडवर्टीजमेंट का खर्चा। पीएनएल में पहुँच के आप सबसे पहले, पहले क्या लिखोगे, टू एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस, कितना लिखोगे आउटर कॉलम, थ्री थाउजेंड, ब्रैकेट में लिख सकते हो आप, ठीक है। आप क्या लिखोगे उसके बाद एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस के नीचे क्या लिखना है आपको, goods distributed as free sample. Normal expenditure advertisement है क्या, जैसे आपने कुछ पैम्पलेट बंटवाया क्या, नहीं, आपने क्या किया, गुड्स दिए हैं, उसका खर्चा है आपका एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस तीन हजार रुपया, और गुड्स जो निकले हैं वो ट्रेडिंग अकाउंट में उसका हिसाब आ चुका है कि तीन हजार के गुड्स कम हो चुके हैं, और क्या हुआ है, तीन हजार का रुपीज में नुकसान हुआ है, सॉरी रुपीज में आपने एक्सपेंस किया, नुकसान लॉस नहीं बोलूंगा, रुपीज में क्या किया आपने, एक्सपेंस किया, ठीक है कि नहीं, तो उसके लिए आपने उसको एंट्री कर दी, पीएनएल अकाउंट में आपने एंट्री कर दी, क्लियर है। चलो एडजस्टमेंट थ्री स्टार्ट करते हैं। अभी क्या दिया हुआ, motive power include five hundred paid for deposit of power meter. अब यहाँ पे इसका मतलब क्या हुआ है कि जो मोटिव पावर का जो खर्चा हुआ है, पहले तो कितना हुआ है हम जरा देख लेते हैं, जो हमने यहाँ पे क्या किया था, किधर गया, हमने डॉट करके रखे थे यार, एक तो डेटर्स पे था, बिल्डिंग पे था, बिल्डिंग पे था, और कहाँ था, मोटिव पावर पे था, ठीक है। चलो अब मेरे को बताओ मोटिव पावर का खर्चा कितना, वन थ्री फाइव जीरो, पावर कहाँ पे यूज होने वाला है, ट्रेडिंग में यूज होने वाला है, तो आप कहाँ पे पहुंचोगे, ट्रेडिंग में पहुंचोगे। सबसे पहले आप लिखोगे वहां पे खर्चे के बारे में लिखोगे, क्या लिखोगे यहाँ पे, सबसे पहले तो होगा यहाँ पे टू ओपनिंग स्टॉक, ये तो सबसे पहले आने वाला आपको पता है। उसके नीचे आने वाला है क्या, टू परचेजेस लेस रिटर्न वगैरह कुछ हुआ तो उसके लिए जगह रखते हैं। फिर मैं एक अलग यहाँ पे ले लेता हूँ ताकि आपको इजीली एक क्लासीफाई हो जाए। क्या लेता हूँ मैं यहाँ पे, टू मोटिव पावर, मोटिव पावर कितना खर्चा है? 1350 रुपया। अब आप जब बिजली का बिल भरने गए थे, मोटिव पावर का मैं मानता हूँ बिजली का बिल था, इलेक्ट्रिसिटी बिल था, वो आपने पे किया 1350, लेकिन उसमें से आपका डिपॉजिट का पैसा था कितना था? 500 रुपीज़। तो आप उसको लेस करोगे तो कितना मिलेगा? 850 रुपीज़। ताकि 500 रुपये तो आपका बचा है क्योंकि आपको बाद में मिले जाएगा। आपने ये डिपॉजिट के रूप में जमा किया तो आप पहुंचोगे एसेट साइड, और वहां पे क्या लिखोगे आप? क्लोजिंग स्टॉक के नीचे लिखना चाहे नीचे लिख दो या तो उसके ऊपर लिख दो, डिपॉजिट फॉर, क्या लिखोगे आप? आराम से सोचो, deposit for, deposit for power meter कितना? 500 रुपया। ठीक है, तो ये वाला काम आपका देखो हो गया, नेक्स्ट एडजस्टमेंट हो गया ना इस तरीके से। अब उसके बाद पढ़ते हैं आगे क्या है, डेप्रिशिएट बिल्डिंग एट 5%। तो बिल्डिंग 88,000 रुपीस आपके पास ऑलरेडी पड़ी हुई है, आपके पास बिल्डिंग पहुंचोगे आप सबसे पहले यहाँ पे, तो क्या लिखोगे यहाँ पे? नॉर्मल ले लो येलो कलर एडजस्टमेंट के लिए, क्या लिखोगे आप? बिल्डिंग। बिल्डिंग की वैल्यू कितनी है? 88,000। कितनी है? 88,000 लेस डेप्रिसिएशन एट 5%। तो इस पे आपको क्या निकालना है? डेप्रिसिएशन निकालना है। कितना निकालोगे? 88,000 इंटू 5%, तो कितना हो गया वो? 4,400 रुपीज़ क्या करोगे? लेस करोगे, तो वो माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा आपको? 83,600। ठीक है कि नहीं है? तो ये रहा आपके पास बिल्डिंग लेस डेप्रिसिएशन करोगे कितना? 4,400। इसका सेकंड इफेक्ट आपको पता है, ट्रेडिंग, ट्रेडिंग अकाउंट में तो जाएगा नहीं, पीएनएल में नीचे आप लिख दो टू डेप्रिसिएशन ऑन बिल्डिंग, कितना होगा? 4,400। ठीक है, तो ये आपने इस तरीके से लिख लिया। ठीक है, तो ये वाला एडजस्टमेंट भी कंप्लीट हो चुका है। अब बचता है एडजस्टमेंट नंबर 5 एंड 6। तो 5 और 6 में से हम पहले कौन सा सॉल्व करेंगे? 6 वाला करेंगे। ठीक है, तो अब पहले हम सिक्स्थ वाला करेंगे क्योंकि मैंने पहले ही आपको बताया था कि other adjustment apart from bad debts and RDD वो बाद में होंगे, पहले वाले कौन से होंगे, कुछ भी उसके अलावा हो तो पहले होंगे। ठीक है कि नहीं है? तो अब bill receivable instead, uh, include dishonour of a bill of rupees 4000। मैं आपको ये समझाता हूँ ये है क्या। अब जैसे बिल रिसीवेबल क्या होता है आपको तो ऑलरेडी पता है। तो बिल रिसीवेबल जब आपको मिलने वाला है तो आपका पैसा जो डेटर्स में से, चलो एक एग्जाम्पल लेके मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ।
पहले यहाँ पे अच्छे से समझ लो मैं आपको क्या बता रहा हूँ। अब देखो होता क्या है, आपके पास एक बंदा है ए, एक बंदा है बी, ठीक है। ए बी को क्या देता है, गुड्स देता है, ठीक है कि नहीं है। बी ए को क्या देता है, पैसे देता है, ट्रांजेक्शन खत्म, कोई दिक्कत ही नहीं है। मतलब ए बी को क्या देता है, गुड्स, बी ए को क्या देता है, रुपीस, ट्रांजेक्शन खत्म ना, कैश ट्रांजेक्शन है। अब ट्रांजेक्शन होता है क्रेडिट ट्रांजेक्शन, जैसे ए है बी को वापस क्या देता है, बी को क्या देता है, गुड्स देता है ना, टेंशन मतलब लिख रहा हूँ। बी को क्या देता है, गुड्स देता है। बी ए को क्या देना चाहिए, पैसे देना चाहिए, पर पैसे देता नहीं है। तो ए बी को क्या मान लेता है अपने बुक्स में, डेटर्स, ठीक है कि नहीं है। फिर बी क्या बोलता है, ठीक है भाई मेरे को पैसे देने हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप एक काम करो, ए को बोलता है मेरे को बिल दो, मैं साइन करके देता हूँ, तीन महीने बाद पैसे दूंगा। ए क्या बोलता है, ठीक है, तो ए उसको डेटर्स से हटा देता है और क्या मानता है, उसको नाम दे देता है bills bill receivable from B. वो बोलता है कि भाई बी से मेरे को बिल रिसीवेबल लेना है। अब बिल रिसीवेबल डिसऑनर हो जाता है, तो ए क्या करता है भाई, बोलता है भाई बिल तेरा रख साइड में, वापस से उसको क्या बना देता है, डेटर बना देता है, ठीक है कि नहीं है। तो ये वाले केस में क्या हो रहा है, यही हो रहा है, एक एसेट कम होता है, मतलब कम क्या हो रहा है, डेटर कम हो रहा है, और दूसरा एसेट बढ़ रहा है बिल रिसीवेबल। ये हो गया नॉर्मल कहानी। डिसऑनर तो क्या हुआ, बिल रिसीवेबल कैंसिल, ठीक है, वापस से डेटर्स को बढ़ा दो, ठीक है कि नहीं है। तो ये एसेट के अंदर की कहानी चल रही है। तो अब यही चीज हो रही है यहाँ पे। अब आपके पास क्या है, बिल रिसीवेबल है, तो बिल रिसीवेबल आप कहाँ लिखोगे, मैं लिखता हूँ यहाँ पे लिखता हूँ बिल्स, बिल्स रिसीवेबल। कितना था बिल्स रिसीवेबल, जरा देखो, यहाँ पे भी एक डॉट होना चाहिए। कितना था, बाईस हजार रुपये। कितना था, बाईस हजार। तो हम पहुंचते हैं यहाँ पे बिल रिसीवेबल बाईस हजार। कितने का डिसऑनर हुआ है भाई, जरा देखते हैं कितने का डिसऑनर हुआ है, फोर थाउजेंड रुपीज। कितना, पहले बाईस हजार आने थे बिल्स बिल्स के रूप में, अब चार हजार रुपये आने वाले नहीं है। तो आप क्या करोगे उसको, आप लिखोगे पहुंच के वहां पे less dishonoured, that is what four thousand. तो बाहर कितना चला जाएगा, अठारह हजार। अब आप नी-, नीचे लिखोगे क्या, सन्ड्री डेटर्स। कितना मार्केट से पैसा आना था जरा देखते हैं सन्ड्री डेटर्स किधर, जो यहाँ पे आपको डेटर्स के रूप में दिया हुआ है फोर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो आपको पता है कि फोर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आने हैं, फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड।
47,500। अब क्या करोगे इसके अंदर, आपको डिसऑनर हुआ हुआ अब वापस से डेटर बनाना है, ठीक है कि नहीं है। तो आप क्या करोगे, add head dishonoured of bill कितना, 4000। तो अब आपको पैसे कितने लेने हैं मार्केट से, 47,500 तो लेने ही थे, प्लस 4000, that is what 51,500। तो 51,500 आप रुपीस क्या लोगे, वसूल करोगे। क्लियर है कि नहीं है। अब आगे आती है बारी वहां पे next adjustment, that is what number 5, write off 2000 is bad debt and maintain RDD at rupees 3% on debtors. एक चीज जरा देखो, किधर भी क्वेश्चन में पहले का कुछ बैड डेट्स था क्या, होता तो हम क्या करते हैं उसको सर्कल करके रख लेते हैं। अब इसके अंदर जो भी है वो न्यू है, ठीक है कि नहीं है, तो हम डायरेक्टली वहां पे पहुंचते क्या करोगे, सॉरी, ठीक है। अब आप यहां पे पहुंच के क्या करोगे, लेस न्यू बैड डेट्स कितना होगा, 2000 रुपया। तो आप ये लेस करोगे तो 51,500 में से 2000 लेस करोगे तो कितना मिलेगा, 49,500 हो गया, दैट इज 49,500। अब इसमें से वापस से लेस करना है न्यू आरडीडी, कितना परसेंटेज है, कुछ परसेंटेज दिया हुआ है क्या, आरडीडी कितना, एट 3% ऑन डेटर्स, एट 3%। तो 49,500 का 3% निकालो, दैट इज व्हाट 1485। ये इसमें से आप लेस कर दोगे तो बाहर कितना जाएगा, 49,500 माइनस करके, दैट इज व्हाट 48,015 रुपीज। क्लियर है। अब इसके सेकंड इफेक्ट देते हैं। देखो एसेट का तो डिसऑनर और जो डेटर्स का था वो तो उधर का उधर ही हो गया, क्योंकि एक एसेट कम हुआ, कौन सा बिल रिसीवेबल, और एक एसेट बढ़ गया, तो डेबिट क्रेडिट इफेक्ट उधर ही हो गए। और उसके बाद कुछ बैड डेट आपने, अ, निकाला क्योंकि आपको पता चला एडजस्टमेंट में कि नुकसान हो चुका है। उसके बाद रिजर्व रखना जरूरी था, वो रिजर्व रखा। तो ये दोनों तो नए खर्चे हुए, आपको पता चले। पहले के तो कुछ भी थे क्या, कुछ भी नहीं थे। तो चलो डायरेक्टली आके हम लिखते हैं यहाँ पे, क्या लिखोगे, टू बैड डेट्स, ठीक है, कितना है भाई, क्या लिखोगे directly, to new bad debts, ठीक है कि नहीं है, कितना था 2000। फिर क्या लिखोगे, add new RDD, that is what, how much, हमारा आराम से देख लो, 1485, दैट इज 1485। तो बाहर चला जाएगा 3485, ठीक है कि नहीं है। तो ये वाला काम आपका पूरा का पूरा एडजस्टमेंट इस तरीके से सबके सब कंप्लीट हो चुके हैं। तो आपको मैं एक बार ज़रा दिखा दूं, कुछ छोटा है आपका तो आराम से देख लो।
ठीक है। अब देखो मोटिव पावर आया तो हमने वो ऊपर वाला वो काम लिख लिया, क्लियर है कि नहीं है। उसके बाद सेल्स वगैरह आपको पता है कि आने वाला है तो वो हमने पहले लिखा कि क्या आ गया, एक नया एडजस्टमेंट आ गया था वो हमने लिखा। तो इस तरीके से पहले की जगह सिर्फ उतना ही आप भर के लिख दो तो आपका काम ईजी हो जाएगा। और ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस ये रहा, और ये रहा आपका पूरा का पूरा एसेट साइड। अब तक लाइबिलिटी साइड में कुछ आया नहीं है, तो चलो पोस्टिंग चार्ट स्टार्ट करते हैं, फिर हमारा काम ईजी हो जाएगा। परचेज एंड सेल्स 65, 1,85,500। तो परचेज कितना है 65,000, ठीक है। परचेज कितना है यहाँ पे 65,000, ठीक है कि नहीं है। चलो, और सेल्स कितना था आपने देखा था already, sales is was 1,85,500, ठीक है। तो ये वाला काम भी हो गया। अब नेक्स्ट देखते हैं आगे क्या है। नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन है वर्क्स मैनेजर सैलरी। अब इसके अंदर हम डेबिट क्रेडिट वाइज नहीं जाएंगे, जैसे जैसा आइटम आता है हम एक एक उठाते जाएंगे करते जाएंगे। वर्क्स मैनेजर सैलरी 2300, ये कहाँ पे जाएगा मैंने आपको पहले भी बताया था, मैनेजर कहाँ पे फैक्ट्री में काम कर रहा है, तो ये जाएगा अपना ट्रेडिंग अकाउंट पे। तो अब यहाँ पे जो मोटिव पावर लिखा था उसके नीचे लिख दोगे टू वर्क्स मैनेजर सैलरी। कितना अमाउंट है आपने आराम से देखा होता कितना था, याद करो 2300, ठीक है। तो ये आपने लिख लिया। नेक्स्ट क्या है उसके बाद कैपिटल दिया हुआ है सुचित्रा और गायत्री का, तो हम पहुंचते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे पहुंचती है आप क्या लिखोगे पार्टनर्स, कौन कौन दो पार्टनर्स हैं, एक है सुचिता और दूसरी कौन है गायत्री। अब इस इस, अ, सम में करंट अकाउंट दिया था क्या, नहीं, तो ये कौन सा मेथड है, फ्लक्चुएटिंग मेथड चल रहा है, तो कोई दिक्कत ही नहीं, तो मैंने बार बार स्टार्टिंग में आपको बताया भी नहीं। 47,500 और तो 47,500, दूसरा 30,000 है, फिर भी कंफर्म कर लेंगे, आ, कितना है 35,000 है, ऐसे प्लीज़ कंफर्म कर लिया करो, 35,000, क्लियर है। तो अब, अब देखो ये ऐसा दिया हो तो डेबिट होता तो हम पहले डेबिट वाला किया फिर क्रेडिट किया, अभी पूरा साथ में है, तो जैसा एक एक आइटम आता है उसको उस हिसाब से करो, कोई दिक्कत ही नहीं है। ओपनिंग स्टॉक 18,700, तो ओपनिंग स्टॉक पे पहुंचेंगे, आपने ऑलरेडी लिख के रखा है, आउटर कॉलम में ले लो डायरेक्टली 18,700, ठीक है। ये वाला काम भी हो चुका है आपका। नेक्स्ट उसके बाद बचता है डेटर्स। डेटर्स आपने ले लिया है, sundry creditors is how much 35,000, तो हम पहुंचते हो सन्ड्री क्रेडिटर्स, यहाँ पे लिखोगे that is sundry क्रेडिटर्स कितना लिखोगे? 35,000, ठीक है, ये भी आपका हो गया है लिख के। उसके बाद नेक्स्ट क्या है सन्ड्री क्रेडिटर्स के बाद वेजेस एंड सैलरी। जैसे मैं उनको बताया था इस अमाउंट में ज़्यादा कंपोनेंट वेजेस का है, मतलब ये ज़्यादा अमाउंट फैक्ट्री में दिया गया है, सैलरी वहाँ पे एम्प्लॉय, एम्प्लॉय, एम्प्लॉयबल लोग बहुत कम होते हैं, तो ज़्यादा कंपोनेंट सैलरी, अपना क्या बोलते हैं वेजेस का होगा। सैलरी एंड वेजेस का होगा तो आप डायरेक्टली कहाँ लिखोगे पीएनएल पर, पहले वेजेस लिखा हुआ है मतलब ज़्यादा कंपोनेंट वेजेस का है, तो आप उसको डायरेक्टली लिखोगे कहाँ पे ट्रेडिंग अकाउंट में वर्क्स मैनेजर सैलरी के नीचे क्या लिखोगे टू, बताओ क्या लिखोगे, जो वहां पे था वही लिखोगे, क्या था वहां पे बताओ, टू वेजेस एंड सैलरी, ठीक है, कितना लिखोगे च-, चार हजार रुपये, ठीक है कि नहीं है। चलो नेक्स्ट क्या है उसके बाद, वेजेस सैलरी हो गया, बिल रिसीवेबल आपका हो गया, बिल्स पेएबल इज 27,300, तो ये तो लाइबिलिटी साइड है, तो आप लिखोगे बिल्स पेएबल, पहुंचोगे सन्ड्री डेटर्स के नीचे क्या लिखोगे बिल्स पेएबल, कितना लिखोगे, आपने अमाउंट ऑलरेडी देखा हुआ है, कितना वापस से देख लो, twenty seven, 27,300, ठीक है, ये वाला काम भी हो गया आपका। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, बिल्स पेएबल हो गया, डिस्काउंट, डिस्काउंट कौन से साइड दिया हुआ है, क्रेडिट साइड, डिस्काउंट कौन से साइड है, क्रेडिट साइड, मतलब ये क्या है आपका इनकम है, तो आप लिखोगे क्रेडिट साइड, एक लाइन छोड़ोगे किसके लिए, अगर ग्रॉस प्रॉफिट आता है तो आप अभी तक तो पता नहीं है, फिर भी एक लाइन छोड़ते हैं, बाय डिस्काउंट रिसीव्ड, कितना था 400 रुपीज, कितना है discount received is 400 rupees. Next motive power हो चुका है, कस्टम ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी कब लग रही है, एक्सपोर्ट ड्यूटी किधर, इसके पहले वाले सब में था मेरे ख्याल से, तो जब आप माल बेच रहे थे यहाँ पे तो माल बनाने के लिए या कुछ पार्ट्स आ रहे होंगे उसके ऊपर ड्यूटी लगी, तो ट्रेडिंग में जाएगी क्योंकि कस्टम ड्यूटी लग रही है, आप माल मंगा रहे हो, ठीक है, इंपोर्ट ड्यूटी बोल लो या उस तरीके से ये इसको आप बोल सकते हो, तो यहाँ पे लिखोगे टू कस्टम ड्यूटी, ठीक है कि नहीं है, कितना लिखोगे आपने अमाउंट जस्ट अभी देखा 1500 रुपये, ठीक है, तो ये वाला काम भी हो चुका है आपका कस्टम ड्यूटी। अब इंटरेस्ट कहाँ पे दिया हुआ इंटरेस्ट, क्रेडिट साइड, तो जैसे कमीशन जैसे डिस्काउंट था वैसे ही आपको इंटरेस्ट रिसीव हुआ, आपने हो सकता है किसी को लोन दिया हो, कुछ भी हो, आपको या तो आपका एफडी हो उसका इंटरेस्ट आया हो तो इंटरेस्ट मिला है, तो लिखोगे बाय इंटरेस्ट रिसीव्ड, डिस्काउंट के नीचे बाय इंटरेस्ट रिसीव्ड 1300 रुपये, ठीक है कि नहीं है। तो अब नेक्स्ट क्या है उसके बाद जरा देखते हैं आराम से। इंटरेस्ट हो गया, अनप्रोडक्टिव वेजेस, ठीक है, प्रोडक्टिव होता तो आप कहाँ पे लेते हो उसको ट्रेडिंग में, क्योंकि उसको मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए लगा है। अनप्रोडक्टिव हो सकता है ऑफिस, ऑफिस में माल आया होगा ऊपर नीचे करने के कुछ वेजेस दिए होंगे, दैट इज फैक्ट्री में नहीं दिए हुए, इतना तो कंफर्म है। तो अनप्रोडक्टिव वेजेस आप लिखोगे 3000 पी एन एल अकाउंट में, तो यहाँ पे नीचे लिख सकते हो टू अनप्रोडक्टिव वेजेस, कितना अमाउंट था भाई, तीन हजार रुपये, ठीक है। तो ये आपने लिख लिया टू अनप्रोडक्टिव वेजेस। नेक्स्ट क्या है उसके बाद, ऑडिट फीस। ऑडिट फीस आप कहाँ पे जाएगा, पीएनएल में ही जाने वाला है, क्योंकि accounts को ऑडिट करना पड़ता है, तो उसकी जो फीस पे की गई है चार्टर्ड अकाउंटेंट को, तो वो कितना है, ढाई हज़ार। तो आप नीचे लिखोगे यहाँ पे ऑडिट प्रोडक्टिव के नीचे टू ऑडिट फीस, ठीक है। कितना था ऑडिट फीस, आप ज़रा देख लो वापस से, आपको ध्यान में नहीं होगा तो ढाई हज़ार रुपये हैं, जाके हम वापस कंफर्म करेंगे और अगला भी देख लेंगे। चलो अब, अब कहाँ तक किया हमने, ऑडिट फीस तक कर दिया है। रेंट, रेंट है तो कहाँ पे जाएगा, कुछ बोला गया है फैक्ट्री रेंट नहीं ना, सिर्फ रेंट बोला गया, तो ये कहाँ पे होगा, पीएनएल पे होगा। क्लियर है, तो हम जाके लिखते हैं नीचे टू रेंट, कितना अमाउंट है, अठारह सौ रुपये। क्लियर है। तो देखो एक बार एडजस्टमेंट हो जाता है ना सोल, तो बहुत easy हो जाता है काम, बहुत आसानी से हमारा हो जाता है। अब क्या है उसके बाद, रेंट हो गया, कन्वेंस, कन्वेंस भी कहाँ पे जाएगा, उधर ही जाएगा नीचे, क्योंकि कुछ बोला नहीं गया कौन सा कन्वेंस है, तो डायरेक्टली कन्वेंस कहाँ पे लिखेंगे हम, और रेंट के नीचे, that is amount is how much, two thousand rupees. Next item है उसके बाद गुडविल एंड कॉपीराइट। ये इंटेंजिबल एसेट्स होते हैं। गुडविल क्या होता है, एक नाम होता है, ठीक है, कंपनी का, ठीक है, कैसा नाम, आप बोले सब तो नाम होता है, मतलब उन्होंने कमाया हुआ नाम। आज हम बोलते हैं बटर, तो सीधा बोलते हैं कौन सा अमूल बटर ही डाल रहे हो ना, मतलब अमूल बटर असली बटर, बाकी तो बटर ही नहीं है। इसका मतलब ये हुआ बाकी सब बटर जो ब्रिटानिया का भी आता है बराबर है, और भी कंपनीज का बटर आता है, ठीक है कि नहीं है, तो क्या सही है, खराब है क्या, नहीं भाई। तो अमूल ने वैसे गुडविल बनाया, भाई कौन सा बटर डाल रहा है आप पूछते हो ना बाहर, अमूल का ही चाहिए हमको, ठीक है कि नहीं, टेस्ट है उसके अंदर, और जबान पर टेस्ट है बचपन से। तो ये जो गुडविल बनाया। फिर कॉपीराइट है, जैसे मैं कुछ कंटेंट बनाता हूँ, ठीक है कि नहीं है, तो दैट इज कॉपीराइटेड, वो सिर्फ मेरा कंटेंट है क्योंकि मैंने बनाया हुआ है, ठीक है कि नहीं है, तो वो उस तरीके से बुक्स वगैरह होती है, ठीक है कि नहीं है, तो वहाँ पे होता है। फिर पेटेंट्स होते हैं कुछ ना कुछ, जैसे मोबाइल फ़ोन बना हुआ है तो लोग पेटेंट करवा देते हैं अपनी टेक्नोलॉजी को, तो यहाँ पे कॉपीराइट बोला गया है। तो ये क्या इनटेंजिबल एसेट्स है, क्या है ये इनटेंजिबल एसेट, तो ये एसेट में जाएगा, वहाँ पे आप लिखोगे बिल्डिंग के नीचे आप लिख दोगे, क्या लिखोगे, एक तो लिखोगे गुडविल, दूसरा क्या था, कॉपी राइट था, अमाउंट भी देख लेते हैं, कॉपीराइट्स, जैसे गाने भी होते हैं ना, गानों के कॉपीराइट्स किसके पास है, ठीक है, इस तरीके से आप यूज़ नहीं कर सकते हो वो सब चीज़ें। कॉपीराइट का अमाउंट कितना है, twenty five, twenty five thousand, एक मिनट, पहले गुडविल लिखा ना, गुडविल इज ट्वेंटी फाइव और copyright is how much, twenty thousand, बराबर है, तो गुडविल इज ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। तो ये वाला भी पोस्टिंग क्या कर दिया आपने, बैलेंस शीट में उसको कर दिया है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्या है अभी, बिल्डिंग ऑलरेडी हो चुका है। पार्टनर सुचित्रा लोन, अभी इन तो देखो ऐसा कुछ हिडन विडन कुछ भी नहीं बोला गया, लेकिन आप समझो कभी भी लोन ऐसे फोकट में दिया नहीं जाएगा, फ्री में nothing, there are no free lunches in this world. तो कोई फ्री में खाना खिलाने वाला नहीं है, हर चीज़ का कुछ ना कुछ तो आपको पे करना है। तो यहाँ पे पार्टनर सुचित्रा ने लोन दिया गया है, ठीक है, कैपिटल इन्वेस्ट नहीं किया है। कैपिटल इन्वेस्ट करते तो सुचित्रा जी वेट करती, ठीक है, किसका वेट करते, इनकम आता, उसके हिसाब से कैपिटल रेशियो में अगर डिवाइड होता तो ज़्यादा प्रॉफिट लेके जाता, पर क्या दिया, लोन दिया है। तो ये जो फर्म है, फर्म को लोन किसने दिया है, पार्टनर ने दिया है, ठीक है, पार्टनर ने पैसा दिया है तो फर्म अभी कुछ देगा, तो फर्म क्या देगा, इंटरेस्ट देगा। तो यहाँ पे कुछ भी बोला गया है क्या, क्या कुछ भी बोला है क्या मेरे बात, मतलब कुछ बोला है क्या, कितना परसेंटेज लोन है, कुछ भी नहीं बोला, कितना ड्यूरेशन है। तो हम क्या पकड़ेंगे, सिक्स परसेंट पकड़ेंगे। क्या पकड़ेंगे, सिक्स परसेंट। तो six one five zero multiply by six percentage ले लो। तो देखते हैं कैसे करोगे वर्किंग। आपको पहुंचना है वर्किंग नोट नंबर वन। क्या लिखोगे, calculation of interest on partners loan. Clear है? तो क्या लिखोगे सबसे पहले, Loan amount is equal to कितना है लोन अमाउंट, बताओ जरा आराम से कितना है, कितना था लोन अमाउंट, सिक्स थाउजेंड कितना था, six one five zero, six one five zero. Therefore rate of interest will be six percent as nothing is specified in question. तो ये आप इस तरीके से एग्जामिनर को बता रहे हो, यस हमको नॉलेज है, हमने उसको अंडर एक लाइन में लिख भी दिया है। देयरफॉर अब हम इंटरेस्ट कैलकुलेट करते हैं। Therefore interest is equal to six one five zero multiply by six upon, uh, sorry six upon hundred. आप चाहो तो यहाँ पे इंटू वन लिख दो, नंबर ऑफ ईयर्स कितना है वन ना, तो उसका आंसर आपको मिलेगा थ्री सिक्सटी नाइन। ठीक है, अब ये बताओ ये खर्चा है कि इनकम है Partnership फर्म के लिए, क्योंकि पार्टनर ने एक लोन दिया है, फर्म को कुछ देना है, दैट इज व्हाट एक्सपेंस होगा। तो आप क्या लिखोगे, ये दिया है क्या अभी तक नहीं दिया है, तो इसको यहाँ पे क्या लिखोगे, to outstanding interest on Suchita's loan, कितना थ्री सिक्सटी नाइन। और लोन कितना अमाउंट था, था आपको ऑलरेडी पता है क्रेडिट साइड में, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, क्या था वहाँ पे वर्ड्स यूज किए गए थे, पार्टनर सुचित्रा's लोन, तो आप उधर भी वही यूज करो, Partner Sucheta loan amount कितना था, 6150, ऐड आउटस्टैंडिंग, बहुत Important है, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट कितना आया था, जस्ट अभी हमने कैलकुलेट किया 365, 365। तो आउटर कॉलम में ले लो, 365 के 369 है, 369 है, 6150 इंटू सिक्स परसेंटेज 369 है, ठीक है, 369 प्लस 6150 तो कितना हो जाएगा 6519। ये Partnership एडजस्टमेंट पहले इतना ज़्यादा पूछते नहीं थे, अब आपके बुक में स्पेसिफिकली दिया गया है, तो ये प्लीज़ ज़रा ध्यान रखना, ये वाला चीज़ पूछ सकते हैं। तो ये वाला भी हमने कर लिया। अब उसके बाद क्या है, इन्वेस्टमेंट 40,000। अब जो इंटरेस्ट मिला था ना, तो ये हो सकता है इसी इन्वेस्टमेंट में मिला हो, तो अच्छी बात है, उसका तो एंट्री ऑलरेडी आ चुकी है। तो इन्वेस्टमेंट में आप पहुँच के क्या लिखोगे, 40,000, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक की इधर जगह है, क्या लिखता हूँ मैं, इन्वेस्टमेंट 40,000 रुपीज़। फिर आपके पास क्या है नीचे, कैश एट बैंक, ठीक है, कैश एट बैंक कितना है, 26,000, ठीक है कि नहीं। चलो, तो इसी के साथ हमारी पूरी की पूरी पोस्टिंग समाप्त होती है। प्लीज़ ज़रा देख लो, कुछ छूटा होगा तो मेरे को पता चल जाएगा जब मैं टैली करूंगा। देख लो ट्रेडिंग अकाउंट में कुछ आपका छूटा है तो फिर हम इसको टैली करते हैं। टेंशन में रिटर्न नहीं हो तो मैं बाहर लिख दूंगा नील करके, कुछ है नहीं। ये रहा पी एन एल देख लो, ठीक है, कुछ छूटा हो आपका तो। और ये रहा आपका पूरा का पूरा बैलेंस शीट, ठीक है। चलो, और ये रहा नीचे पहला वर्किंग नोट। चलो, अब आपको क्या करना है आपको अच्छी तरीके से पता है, मैं आपको बॉक्स बना के देता हूँ, आप वहाँ पे पहले अमाउंट्स निकाल के रख लो। यहाँ पे एक पेंसिल टोटल निकलेगा, यहाँ पे एक पेंसिल टोटल निकलेगा, और एक चीज़ जो यहाँ पे लेस, लेस रिटर्न निल, बाहर कितना ले लोगे, one lakh eighty five five hundred same ले लोगे। यहाँ पे भी लेस रिटर्न निल इस तरीके से लिख दो, तो बाहर कितना जाएगा, 65,000, ठीक है। तो अब आप आराम से इसको टोटल कर लो, फिर हम क्या करते हैं इसको समाप्त कर देंगे सम को टैली करके। यहाँ पे एक टोटल ले लेना, इसका टोटल हम ले लेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इतना काम आप करके रेडी रहो, फिर हम सम को क्या करते हैं टैली कर देंगे।
ठीक है, चलो टैली करते हैं सम को। अब आपके पास क्या है, जो भी क्रेडिट साइड टोटल है, कौन सा ट्रेडिंग अकाउंट का बराबर है कि नहीं, तो वो हम लिखते हैं। तो क्या टोटल है, one lakh eighty five thousand five hundred plus three thousand plus nineteen thousand seven hundred को प्लस करो तो देखो आपको आंसर मिलेगा, अ, मिलेगा two lakh eight thousand two hundred. ठीक है, तो ये तो आपका हो गया पेंसिल टोटल, बाद में इरेज कर देना, आपको पता है। अब डेबिट साइड का total that is eighteen thousand seven hundred, opening stock, purchases eight fifty, twenty, two thousand three hundred, four thousand, one thousand five hundred, इसको आप प्लस करते हो तो आपको आंसर मिलना चाहिए ninety two thousand three fifty. अब कौन सा साइड ज़्यादा है, क्रेडिट साइड ज़्यादा है, तो वो टोटल आ जाएगा दोनों तरफ, that is two zero eight two zero zero, two zero eight two zero zero. तो यहाँ पे आप लिखोगे to gross profit carry forward, कितना two zero eight two hundred minus ninety two thousand three fifty करो तो आपको आंसर मिलेगा one lakh fifteen thousand eight fifty. यही टोटल नीचे आ जाएगा as by gross profit brought forward, कितना होगा सेम one lakh fifteen thousand eight fifty. अब आपको प्लस करना है credit side, that is one lakh fifty eight thousand eight fifty plus four hundred plus one thousand three hundred. तो ये क्रेडिट साइड टोटल करोगे यहाँ पे भी, तो ये टोटल आपको मिलेगा one lakh seventeen thousand five fifty. ठीक है, अब डेबिट साइड का टोटल आप प्लस कर दो पूरा, तो वो आपको मिलेगा twenty thousand five fifty four. अब इन दोनों को माइनस करना है, दैट इज और one lakh seventeen thousand eight fif-, uh, one lakh seventeen thousand five fifty ज़्यादा है ना, तो ये आप लिख दोगे दोनों तरफ one lakh seventeen thousand five fifty, one lakh seventeen thousand five fifty, और लिख दोगे यहाँ पे to net profit transfer to partners capital account. कौन दो पार्टनर है, सुचेता एंड गायत्री, ऊपर लिखना इन द बुक्स ऑफ, वो सब आपको पता है। ठीक है, अब माइनस करो one lakh seventeen thousand five fifty को twenty thousand five fifty four से माइनस करो तो आपको आंसर मिलेगा दैट इज ninety six thousand nine ninety six. अब इसको आपको बाइफर्केट करना है, तो मैं यहाँ पे लेता हूँ working note number two, that is calculation of net profit distributed among पार्टनर्स क्या है यहाँ पे, आ, कितना आया था, 96,996 था। तो पार्टनर का रेशियो क्या है, थ्री इज टू टू, ठीक है। तो पार्टनर कौन है आपको यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से पता है, कौन है, सुचेता, और कौन है, गायत्री मैडम है। तो ये क्या आप होगा थ्री इज टू फाइव और यहाँ पे हो जाएगा टू इज टू फाइव। तो उसको आप डिवाइड कर दो, मतलब नाइन्टी सिक्स, नाइन नाइन्टी सिक्स को डिवाइड बाय फाइव कर दो और उसको डिवाइड कर दो, अ, मतलब 5 से डिवाइड कर दो, फिर मल्टीप्लाई 3 से कर दोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। 96, 596 को ऑलरेडी 5 से किया हुआ है, वो जो नंबर आएगा उसको एक बार 3 से एक बार 2 से, तो आपका ये डिवीजन अपने आप कंप्लीट हो जाएगा। ऐसा तो नहीं है कि आप पहली बार कर रहे हो। तो ये आप डिस्ट्रीब्यूशन करोगे तो 58198 है और ये है 38798, क्लियर है। चलो ये प्लीज़ ये टोटलिंग आपकी तरफ से होना चाहिए, 38798, ठीक है। तो ये दोनों जाएगा पार्टनर्स के इधर, ऐड नेट प्रॉफिट, यहाँ पे भी हो जाएगा add net profit, amount is 58,198, यहाँ पे अमाउंट इज 38,798। तो यहाँ पे इसको प्लस करते हैं हम, ठीक है कि नहीं है। तो देखते हैं क्या होगा, 47,500 प्लस 58,198, तो क्या मिल रहा है आपको, 1,05,698। यहाँ पे क्या मिलेगा, 35,000 प्लस 38,798, दैट इज 73,798, ठीक है। तो आप सबको प्लस करते हैं, 105698 प्लस 35,000 प्लस 27,300 प्लस 6519, तो आपका टोटल आना चाहिए। आराम से कर लो, मेरा टोटल तो आ चुका है, मेरे पास है, आप आराम से टोटल करो, फिर हम आंसर में आपको मैच करवा दूंगा। आराम से करो, टोटल करो, मैं आपको टोटल देता हूँ। एक चीज़ यहाँ पे गलत है, वो करेक्शन कर लो। वो अमाउंट ही पोस्ट गलत किया है वहाँ से, तो कुछ नहीं, एक मिनट रुक जाओ।
सब कुछ बराबर है, कोई चिंता नहीं है। एक मिनट, सुचित्रा का कैपिटल वाज 75,000, ठीक है, इट वाज 75,000 और दिस वाज 40,000, कुछ अलग ही अमाउंट लिखे गए थे। तो अब 75,000 प्लस 58,198 करोगे तो आंसर इज 1,33,198, और आप प्लस करोगे 40,000 प्लस 38,798 तो होगा 78,798। अब आप प्लीज़ प्लस करो तो आपको इजीली पता चल जाएगा, आराम से प्लस करो, अभी प्लस करो, पूरा का पूरा बैलेंस शीट प्लस करो तो आंसर मैच होगा 280815, 280815, ठीक है। चेक कर लो, कुछ गलत होगा तो बता देना, पर गलत तो कुछ होगा नहीं। टैली हो चुका है, 198 मैंने देख लिया है, 78798, 35,000, 27,300 और 6519, ठीक है। चलो 280815 is your final answer और ये टैली हो चुका है। Textbook में भी चेक करते हैं क्या हमारा आंसर सही है। 280815, ठीक है। नेट प्रॉफिट वगैरह भी यही आया था, चेक कर लो। एक चीज़ ज़रा ध्यान से देखना है यहाँ पे, मैं आपको बता रहा हूँ। नेट प्रॉफिट यहाँ पे कितना है, 97,635 नेट प्रॉफिट आ रहा है यहाँ पे 96,996 और ग्रॉस प्रॉफिट कंपेयर करते हैं, ग्रॉस प्रॉफिट बराबर है क्या, 115850, तो 115850। Textbook में ये वाला आंसर गलत है और अपना बैलेंस शीट 280 815 पे टैली हो रहा है, ठीक है कि नहीं है। तो ये वाली मिस्टेक है यहाँ पे। और ये मिस्टेक भी कौन सी है मैं आपको बता देता हूँ। मिस्टेक भी आप बोलो इसको 97365। अब मैं आपको बताऊँ ये वाला क्या आंसर का इंटरप्रिटेशन क्या है यहाँ पे, क्यों ये ऐसा आंसर डिफरेंस आया। कोई भी चीज़ों में आपको ऐसे ही कोई कैंसिल नहीं करवाऊंगा, ज़रा ध्यान रखना। अब देखो अपना आंसर क्या आया था, ninety six, 96,996, ठीक है। पहले एक बार क्या करो, इसको माइनस करके डिफरेंस तो ले लो, दैट इज डिफरेंस आता है 369 का। अब आपको एक फिगर याद आ रहा है 369 का, that is a partner Suchitra loan. तो यहाँ पे इस सम, अगर आप ये सम को इंटरेस्ट इंक्लूड नहीं करते हो, ठीक है, जो हमने इंक्लूड किया था वो नहीं करोगे तो आपका आंसर इधर टैली हो जाएगा, करेक्ट है, ठीक है। और अगर इंटरेस्ट डालोगे तो आपने वहां पे लिख दिया ना कि ये पार्टनर का इंटरेस्ट था, ठीक है, लोन का, तो कुछ भी बोला नहीं किया तो हमको 6% लेना चाहिए था, वो लिया नहीं है ना यहाँ पे, तो इसकी वजह से ये आंसर 97,365 है क्योंकि लिया नहीं है। और हमने देखो ये वाला यहाँ पे लिया था, ठीक है, दिख रहा है, ये देखो यहाँ पे, ठीक है, ये अमाउंट हमने क्या किया था ऐड करके, ये देखो 369 का एक हमने यहाँ पे एक्सपेंस दिखाया। अगर ये नहीं दिखाते तो आपका नेट प्रॉफिट उतने से बढ़ जाता, ठीक है कि नहीं, और फाइनल नेट प्रॉफिट बढ़ता ना, 36996 प्लस 369 कर देते, क्लियर है कि नहीं है। तो ये रहा इस तरीके से। तो कोई भी अमाउंट इस तरीके से Textbook में मैच नहीं होंगे। प्लीज़ ये मत समझना कि अरे हमारा आंसर आया है सही है कि गलत है, अरे हमारा गलत क्यों है, ये भी आपको देखना है। हमारा सही है तो हमारा आंसर सही क्यों है, यहाँ पे क्या गलत हुआ है और क्या यहाँ पे छूट गया है, क्या जस्टिफिकेशन देते हो, वो बहुत Important है। तो ये रहा आपके लिए पूरा सोल्यूशन, ये लिख लो पहले ट्रेडिंग अकाउंट पूरा का पूरा, उसके बाद बैलेंस शीट, अ, मतलब प्रॉफिट एंड लॉस ले लो, ऊपर trading and loss, trading account तो दिखाया था, ये ले लो अपना बैलेंस शीट, ठीक है। तो इधर यहाँ पे कुछ भी मिस्टेक हुई है तो आप आराम से देख सकते हो। और ये रहा यहाँ पे उसका वर्किंग नोट नंबर 1 और ये वर्किंग नोट नंबर 2, ठीक है। प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, नहीं किया हो तो कर लो, और नोटिफिकेशन जो है उसको ऑन कर दो, ठीक है, बेल आइकन पे उसको प्रेस कर दो, और प्लीज़ फ्रेंड के साथ शेयर करो। बहुत जल्दी हम लोग ऑनलाइन कोर्स पूरा का पूरा आपका, अ, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड हम लॉन्च करेंगे पूरा का पूरा, ठीक है कि नहीं। बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, बस पढ़ाई चालू, चालू रखिए।